श्री विनायक मंडल द्वारा मातारानी का भंडारे का आयोजन किया गया हर वर्ष की तरह इस वर्षभी शनत पुर्णिमा के उपलक्ष में मातारानी को भोग लगा कर भंडारे का आयोजन किया गया गुजर धर्ती में किया गया आयोजन, शीम सोहनलाल बोगारिया, वधिरज बागोरिया, दीपक बागोरिया, वशी नरेंदर कुमार रोतवाला, सोहनलाल बागोरिया के द्वारा आयोजन की जानकारी दी गई इस साल भी हमने बढडारे का आयोजन रखा गया, इसमें सुबह माताराणी के वजन कर रहा हुए थे, उसके बाद आरती हुई थी, और हमने आरती में आरती बाद रखी है, कि हमने कोई अतिती को नहीं बुलाया, और हमारे जो कारे करता हलवाई होते ने, हमारे च्छे हलवा के अप्लक्स में होता है कि यह सर्वत्पुन में के हिसाफ से ही करते हैं वैसे तो, बगर यह माताराणी के नवरात्रे में हम जैसे जागना निक पाते हैं तो आज के दिन करके और इससे मतलब वैस्ता है, इस जगे कुछ जादा ही रस आता है, इस हिसाब समने करा है कि वह पेश्ट रोता है नवरात्रे में सब्चे खाना इस इस इसाब से इस बार अमने पूनम पर हो रहा है, यह तो पास सालों से रेगुलर हो रहा है, और पहले जो आमार से पहले जो तेने विनायक मंदल वाले वह भी करता है और इसका नाम के अपने ब्याक मंदल ही रखा है, विनायक मंदल के द्वारा शर्द पूनम उप्लक्स में हर साल की बाती इस साल भी पर्शादी का आउजन कह जा रहा है, जिसमें पद्रीय वालों के नाम से मशूर सुनलाल जी बागुरे द्वारा और में नरंदर गुमार के द्वारा है, यहां पर मंदाडी का आउजन कह स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रहे यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुल्य सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें